Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही अमेजिंग एक icecream लेकर आ गई हूँ। जैसे कि हम पहले ओरियो बिस्किट की icecream बनाते थे, इस बार मैंने जो icecream बनाई है वो हाइड एंड सिल्क बिस्किट की icecream बनाई है। तो जल्दी से जाएँ और ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा यम्मी बनी है। तो जल्दी से Recipe को पूरा वॉच करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करना। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर एक हाइड एंड सीक बिस्किट ले लिया है। आप देख सकते हैं पूरा एक पैकेट मैंने यहाँ पर ले लिया। मैं इसको अच्छे से पहले कूट लेती हूँ, क्योंकि इसमें जो बिस्किट है हमें उन्हें अच्छे से कूट लेना है, उसका एक पाउडर बना लेना है। आपको ऐसे नहीं करना है कि पैकेट को ओपन करके और उसका मिक्सी में चूरा करना, ऐसा नहीं करना है। हमें इसको ऐसे ही रफली एक अच्छे से कूट लेना है। आप देख सकते हैं ये मैंने कर लिया है। मैं इसको ओपन कर लेती हूँ ऊपर से। आप चाहें तो इसकी दो icecream भी बना सकते हैं, बट मैं यहाँ पर वन ही बनाने वाली हूँ, बड़े वाली। जैसे कि हाइड एंड सीक बिस्किट तो सबका फेवरेट होता ही है, क्योंकि चॉकलेट वाला होता है। तो आज हम इसकी icecream बना लेते हैं, बहुत ही अच्छी बनने वाली है, टेस्टी वाली। तो मैं इसमें मिल्क ऐड कर रही हूँ। मिल्क आपको थोड़ा थोड़ा ऐड करते रहना है और इसमें हल्का हल्का सा इसको हिलाते रहेंगे तो नीचे चला जाएगा। जितना इसमें अच्छे से दूध सेट हो जाएगा उतना ही हमें इसमें डालना है, ज़्यादा नहीं है एक्स्ट्रा ऐड करना है। आप देख सकते हैं मैंने इसमें ऐसे ऐसे ऐड करती जा रही हूँ। पहले तो सबने ओरियो की बनाई थी, इस बार मैंने सोचा क्यों ना मैं कुछ नया ट्राई करके देखते हैं। तो मैंने हाइड एंड सीक बिस्किट की icecream बना दी। मैं यहाँ पर एक बड़े वाली जो पनीर, मैंने यहाँ पर एक स्टिक सेट कर दी। मैं यहाँ पर रबड़ बैंड लगाकर इसको ओवरनाइट के लिए सेट कर लेती हूँ। और यहाँ पर मैंने थोड़ी सी चॉकलेट को मेल्ट कर लिया है माइक्रोवेव में। आप देख सकते हैं two teaspoon of milk add करके मेरी जो icecream है वो भी देखिए कितनी चीज़ सेट हो गई है। मुझे लग रहा है बढ़िया तरह बन गई है। मैं जल्दी से इसको ओपन कर लेती हूँ और इसका जो रैपर है वो हटा देती हूँ। आप भी ज़रूर से ट्राई करना और मुझे फीडबैक कमेंट डाउन करके बताना कि आपकी icecream कैसी बन के रेडी हुई है और आप कौन से बिस्किट की मेरे से icecream देखना चाहते हैं, ये भी आप मुझे कमेंट डाउन कर सकते हैं। वही बिस्किट की मैं आपके लिए icecream लेकर आ जाऊंगी। देखिए बहुत ही टेस्टी icecream बनी है, बहुत ही मुझे तो यम्मी सी लग रही है एकदम से, आप देख सकते हैं। देखिए मैं इस पर फटाफट से ये जो चॉकलेट है ये कोट कर लेती हूँ, जिससे कि इसका जो टेस्ट है वो एकदम डबल हो जाएगा। आप देख सकते हैं मैंने नॉर्मल डेयरी मिल्क चॉकलेट ली है, आप कोई सी भी चॉकलेट ले सकते हैं। यहाँ पर, पर मैं डेयरी मिल्क चॉकलेट को मैंने टू डेयरी मिल्क चॉकलेट को मैंने two teaspoon of milk add करके माइक्रोवेव में रख दिया था थर्टी सेकेंड के लिए, जिससे कि अच्छे से मेल्ट हो गई है। मैंने यहाँ पर थोड़ी चॉकलेट पतली ली है कि जिससे कि अच्छे से कोट हो जाएगी। आप देख सकते हैं। आपको कैसी लगती है chocolate icecream ये भी आप मुझे कमेंट डाउन करके बताना, और आप कौन सी देखना चाहते हैं ये भी आप मुझे कमेंट डाउन करके बताना। जल्दी से जाओ कमेंट डाउन करो कि आपको कौन सी icecream मेरे से देखनी है, तो वही मैं आपके लिए फटाफट से लेकर आऊँगी। आप देख सकते हैं मेरी हाइड एंड सीक बिस्किट की icecream बन के रेडी है। तो जल्दी से जाएं और ट्राई करें और फीडबैक कमेंट डाउन करके बताएं। Thank you, thanks for watching.